तो आज हमार पार Zabra Onis का Zab Zaguar Mouse जो कि एक budget mouse है तो देखते है budget mouse में हमें कैसी performance मिलती है and कैसी इसकी build quality है तो खोल लेते हैं इसका डबबा और देखते हैं डबबे के अंदर से हमें क्या क्या मिलता है तो कुछ ऐसा box मिल जाता है हमें Zabra Onis का डबबा खाल लिए तो डबबे गुरुते साइड पर अंदर देखते हम अपने mouse की तरफ तो जो माउस की इनन फील है वो काफी अच्छी है अब प्रीमियम लगता है mouse हाथ में पकड़ने में प्रैस की अकोडिंग और उसकी बिल्ड है वो पुरी मैट पनीश में आती है और बिल्ड क्वाल्टी इसकी कफी अच्छी है और साइड लूक आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहां पर इसकी जबरोनिश की ब्रैंडिंग मिल जाती है अब मार लेते हैं इसके फोड़ी नजर और पिछे भी हमें ब्रैंडिंग देखने को मिल जाती है और यहां पर मिल जाता हमें एक सेंसर अभी ने और यहां पर मिल जाती है हमें PTFE Feed जो कि 2-3,000 के माउस में देखने को मिलती है Budget माउस में देखने को नहीं मिलती है इससे होता कि है जो आपकी माउस की movement है वो कफी smooth और कफी fast हो जाती है अगर आप एक gamer है तो आपके यह बहुत काम आती है तो आप मुझे लगाई माउस नहीं चलेगा लेकिन कितने की वापजिद भी माउस यह चल पड़ा जो कि इसकी build quality को और अच्छी से दिखाता है तो बात करें इसकी design की तो design इसका काफी हमें अच्छा देखने को मिलता है बहुत ही comfortable mouse लगा मुझे यह अपने हाथ में काफी अच्छा material है इसके mouse का ergonomic design हमें इसके अंदर देखने को मिल जाता है और जो इस mouse के clickies हैं वो soft clickies हैं यानि कि आप जब इसके clicks प्रेस करेंगी तो आपको इसमें आवाज नहीं आएगी और आप बात करते हैं इस mouse की special presence की चार button mouse हमें यह देखने को मिल जाता है जिसमें एक dpi change button है और जो इसकी dpi वो up to 1600 support करते हैं जो आप तीन स्टेजिस में change कर सकते हो और जो यह mouse है और आप इसको 20-30 second के लिए यूज नहीं करोगे जो कि आपकी mouse के लिए काफी अची बात है और जो इस mouse में आप पॉलिंग rate देखने को मिलता है वो है 250 Hz का जो की budget mouse के हिसाफ से ठीक ठाकी कहूंगा मैं और फाइनल यह अब बार या थी conclusion की तो किन लोगों को mouse यह लेना चाहिए सबसे पहले यह mouse मां उनको suggest करूँगा जिनका जारतर काम computer यह laptop यह क्योंकि वहाँ आपको mouse की जरूरत पड़ेगी क्योंकि जो मुझे इसको comfort है वो बहुत ही अच्छा लगा अगर आप जारतर तक यह mouse यूज दे करेंगे तब भी आपका हाथ में दर्द नहीं होने माला अगर आप एक नॉर्मल यूजर हैं तब भी आप यह mouse डफिनिटली ले सकते हैं क्योंकि build quality इस mouse को मुझे काफी अच्छी लगे और जो गेमिंग में आपको इसमें कोई दिक्रत नहीं आने वाली और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं वीडियो को जाचा शेयर करना तो हम मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक लिए बावाई